Hello everyone, welcome to Goal On. मैं आपका होस्ट और दोस्त कुंदन। आज हम सब पढ़ने वाले हैं सोशल स्टडीज़ का unit two the many ways of living. Chapter का नेम है Greenland the land of ice and snow. Chapter five है ये क्लास फाइव का। इसके पहले अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो इस वीडियो को लाइक कर लें। इस चैनल पर अगर आप नए हैं तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसी वीडियो हम डेली लाते रहेंगे आपके लिए। तो चलिए चैप्टर शुरू करते हैं। चलिए आज क्या क्या पढ़ने वाले हैं हम देखते हैं। Geography, land and location, climate, vegetation, wild life, life of the people, economy, food, transport, igloos, modern life style of Eskimos. Geography, land and location. Greenland chapter का नेम है Greenland. Greenland क्या है? इसके पहले वाले चैप्टर में हमने एक कंट्री के बारे में पढ़ा था। कौन सा वो कंट्री का नेम है आपको कमेंट करके बताना है इस चैप्टर का नाम। और इसमें भी हम एक कंट्री का डिस्क्रिप्शन पढ़ेंगे कि कंट्री में लैंड कैसा है, यहाँ का क्लाइमेट कैसा है, यहाँ का वेजिटेशन कैसा है, यहाँ के लोग रहते कैसे हैं, यहाँ पर क्या खास बात है, इसी के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। Greenland lies in the north polar region. जो Greenland है वो कहाँ पर लाई करता है? नॉर्थ पोलर रीजन में। पोलर रीजन दो हुए, एक नॉर्थ एक साउथ। तो ऊपर वाले हिस्से को क्या कहेंगे? नॉर्थ। तो नॉर्थ पोलर रीजन में कौन क्या है? Greenland. The part of the earth which is extremely cold throughout the year. ये धरती का एक ऐसा हिस्सा है जो हमेशा ठंड रहता है, पूरे साल यहाँ ठंड ही रहती है। Located between the Arctic and North Atlantic Ocean. ये जो है आर्टिक और नॉर्थ अटलांटिक ओशियन के बीच में लाई करता है। Greenland is a part of Denmark. Greenland जो है ये देश है डेनमार्क, इसी का एक हिस्सा है Greenland. आइसलैंड है ये। Greenland क्या है? आइसलैंड, और इस देश का हिस्सा है, डेन, डेनमार्क देश का हिस्सा है Greenland. It is the world's largest island. ये दुनिया का सबसे बड़ा आइसलैंड है क्या? Greenland. With an area about two one six six zero eight six zero square kilometre. Its capital city is Nuuk. अब इसका कैपिटल सिटी का नेम आपको बताना है, तो इसका कैपिटल सिटी का नेम है नुक। फॉर्मली नोन एज गोटताब। इसका नेम हो गया गोटताब भी कहते हैं इसे, ऐसे इसका कैपिटल का नेम है Nuuk. The Baffin Bay and the Davis Strait to its west. ये जो Greenland है, अब इसके बारे में देखिए कहाँ पर है, इसके आसपास वाले इलाके के बारे में बताया जा रहा है। The Baffin Bay and the Davis Strait, ये दोनों जो जगहें हैं ये इसके वेस्ट साइड में है। Separated from the northern island of Canada, जो Greenland को अलग करती हैं कनाडा के आइसलैंड से। कौन कौन? Baffin Bay and Davis Strait जो है Greenland जो आइसलैंड है और एक कनाडा का आइसलैंड है, इन दोनों को अलग करती हैं नॉर्थर्न साइड से। देखिए ये रहा हमारा Greenland, इसी के बारे में पढ़ने वाले हैं। और ये पूरा जो इलाका है इसे डेनमार्क कहते हैं और ये आइसलैंड है।
The Arctic Ocean is to its north and the Greenland Sea is to its east. जो आर्टिक ओशियन है वो इसके नॉर्थ साइड में है Greenland के, and Greenland Sea is its to east. Greenland जो ये आइसलैंड है इसके आर्ट, इसके नॉर्थ के साइड क्या है? नॉर्थ के साइड क्या है? आर्टिक ओशियन है। नॉर्थ के साइड, किसके नॉर्थ के साइड? Greenland के नॉर्थ के साइड आर्टिक ओशियन है। और Greenland सी है, Greenland सी है ईस्ट के साइड, नॉर्थ में आर्टिक ओशियन, ईस्ट में Greenland. The Labrador Sea is its to its south, जो लैब्राडोर सी है इसके साउथ के साइड है। The major physical feature of Greenland is its massive ice sheet. जो मेजिक, मेजर फिजिकल फीचर है Greenland का वो क्या है? आइस शीट। इसका जो मेन हम फिजिकल फीचर कहेंगे तो इसके पास क्या है? इसके पास आइस शीट है, बहुत मात्रा में बर्फ है जिसकी वजह से यहाँ बहुत ठंड रहती है। About 80% of the covered by the ice sheet. जो ये Greenland इलाका है इसका 80% जो एरिया है वो बर्फ से ढका हुआ है। देखिए ये है बर्फ, ये बर्फ एक बहुत बड़े चट्टान, बर्फ के चट्टान का एक छोटा सा टुकड़ा है जो अलग हो के पानी में तैर रहा है। Greenland is a low plateau surrounded by coastal mountains which are always covered with thick snow. Greenland जो है बहुत ही लो प्लेट्यू है, यहाँ पर जमीन, नॉर्मल जमीन जिस पर खेती बाड़ी हो सकती है वो बहुत ही कम है। ये दरअसल कोस्टल माउंटेन से कवर है। समुद्र के इलाके को हम कोस्टल एरियाज कहते हैं, वहाँ पर पहाड़े हैं और उस पहाड़ों पर हमेशा ही एक मोटी परत रहती है, किसकी? बर्फ की। During a spring huge blocks of ice break off from the main mass of the ice and float into the ocean. Spring का जब मौसम आता है तो बड़े-बड़े जो चट्टान हैं बर्फ के वो अलग हो जाते हैं और इस तरह से तैरते हैं। जो इमेज में आप देख रहे हैं ये बड़े से चट्टान का हिस्सा है, बर्फ, बड़े से बर्फ के चट्टान का हिस्सा है जो पानी में तैर रहा है। These are called icebergs. और ये जो चट्टानें तैर रही हैं ओशियन में, इसे हम क्या कहेंगे? आइसबर्ग्स कहेंगे। They can be a great threat to the ships. और ये जो है शिप्स अगर इनके रास्ते में आएगी तो उनके लिए एक बहुत बड़ा रुकावट बन सकता है। थ्रेट मतलब रुकावट, यहाँ पर लिखा हुआ है they can be a great threat to the ships. अगर शिप्स वगैरह जाएँगी, अगर ये बीच में आ जाएगा तो शिप्स को बहुत ही तकलीफ होगी आने जाने में, इसलिए यहाँ पर ये बहुत दिक्कत पैदा करती है। क्या? Icebergs. In 1912 the famous ship Titanic sank after hitting an iceberg. अगर आप जानते होंगे टाइटैनिक, टाइटैनिक की कहानी तो वो आप जानते होंगे कि 1912 में जो फेमस टाइटैनिक जो था डूब गया, किसकी वजह से? ऐसे ही बर्फ से टकराने की वजह से। तो इसे आप याद रखिएगा कि बर्फ से टकराने की वजह से टाइटैनिक जो फेमस है, बहुत ही फेमस टाइटैनिक बनी थी शिप, जो इसे बहुत ही अपने आप पर गुमान था कि ये बहुत ही बेस्ट है, या फिर कह सकते हैं कि one of the world's best ship बना था, टाइटैनिक जिसका नाम पड़ा था, लेकिन वो भी एक दिन डूब गया। किसकी वजह से? ऐसे आइसबर्ग की टकराने की वजह से। Nowadays the International Ice Patrol keeps a vigil on iceberg. जो इंटरनेशनल आइस पेट्रोल है, एक संस्था है जो आइस ऐसे ऐसे आइसबर्ग पर नज़र रखती है। विजिल का मतलब नज़र रखती है, ताकि कोई शिप्स इसके बीच में आ ना जाए या फिर अगर आ भी जाती हैं तो इन्हें ख़त्म कर देती हैं। ये तो Greenland का हमने लोकेशन और लैंड वगैरह का देखा। अब हम यहाँ के देखने वाले हैं यहाँ का मौसम कैसा है Greenland का। Being in the polar region, Greenland experience an extremely cold climate throughout the year. जैसा कि आप लोग जानते हैं पोलर रीजन में है, तो इसकी वजह से यहाँ पूरी साल बहुत ही ठंडी का एहसास होता है। यहाँ मौसम बहुत ठंड रहती है हमेशा पूरे साल। It has nine to ten months of winters. यहाँ पर पूरे साल कितने महीने होते हैं? बारह महीने। तो उसमें से नौ से दस महीने यहाँ पर ठंडी रहती है। क्या रहती है? नौ से दस महीने ठंडी रहती है। When the temperature falls below the freezing point, जब टेम्परेचर फ्रीजिंग पॉइंट से भी नीचे गिर जाता है, जीरो डिग्री, जीरो डिग्री पर कोई भी ऑब्जेक्ट बर्फ बन जाता है, ठीक है। अगर टेम्परेचर इससे भी नीचे गिर जाता है तो जीरो डिग्री मतलब देखिए पानी जो है सौ डिग्री पर गर्म होना शुरू होता है, सौ डिग्री पर गर्म होना शुरू होता है और जीरो डिग्री पर बर्फ बनना शुरू होता है, ठीक है। Summers are only for two months, जो गर्मी है वो सिर्फ दो महीने के लिए होती है। नौ से नौ से दस महीने हम सब यहाँ पर देखिए नाइन टू टेन लिखा हुआ है, nine to ten months of winters. यहाँ पर जो नौ से दस महीने वहाँ पर गर्मी ठंडी रहती है, सॉरी ठंडी रहती है वहाँ पर। Summers are only for two months, और गर्मी जो है सिर्फ दो महीने के लिए आती है, ठंडी दस महीने और गर्मी दो महीने। The climate along the coast is generally pleasant during summer, और जो मौसम है कोस्ट के इलाकों पे वो बहुत ही प्लीजेंट रहता है, बहुत अच्छी रहती है गर्मियों के दिनों में। दी कैसे आपको अगर बहुत ही ठंडी है, किसी दिन आप अगर धूप का एहसास होता है, आप छत पर जाइएगा ठंडी ठंड के दिनों में, तो आपको बहुत ही सूरज की जब रोशनी पड़ेगी आप पर तो आपको बहुत ही अच्छा लगता है। वही यहाँ पर प्लीजेंट एक्सपीरियंस के बारे में बताया गया है। The eastern coast is colder than the western coast. जो ईस्टर्न कोस्ट वाला इलाका है वो बहुत ज़्यादा ठंडा है, किससे? वेस्टर्न कोस्ट से। Nuuk which is on the western coast experience mild summer of ten degree Celsius. जो नुक है, क्या है Nuuk? It is a capital of किसका बताइए? Greenland का एक कैपिटल है नुक, जिसके वेस्टर्न साइड पर mid summer temperature 10 degree Celsius का एक्सपीरियंस होता है, ठीक है।
अब हम देखने वाले हैं यहाँ का वेजिटेशन, खान पान क्या है यहाँ पर, ज़मीन के अंदर क्या है, किसकी वजह से लोग जीते हैं, क्या उगाते हैं, यहाँ का व्यवसाय क्या है। Due to the cold climate, आप लोग जानते हैं यहाँ पर कोल्ड क्लाइमेट है, किसकी वजह से, किसकी वजह से? क्योंकि Greenland जो है नॉर्थ पोलर साइड में लाई करता है। No plants can grow in Greenland, कोई भी पेड़ या पौधे इस यहाँ पर ग्रो नहीं करते हैं, hence there are no forest. और Greenland में इसी की वजह से कोई भी जंगल नहीं है। The natural vegetation includes mosses, ferns, lichens, grasses and bushes which grow in the short summer season. और देखिए कुछ प्रकार के हैं ग्रासेस हैं यहाँ पर, देखिए क्या क्या है उनका नाम, mosses, ferns, lichens, grasses and bushes. ये सब उगते हैं, लेकिन कब उगते हैं? आपको याद है इसके पहले वाले स्लाइड में हमने पढ़ा कि जो ठंडी है वो पूरे दस महीने रहती है और गर्मी कितने महीने आती है? दो महीने। तो उन दो महीनों के बीच में तो गर्मी मिल गई पौधों को, इसलिए वहां पर छोटा सा यहाँ पर वेजिटेशन आपको देखने को मिलेगा mosses, ferns, lichens, grasses and bushes का। अब हम देखने वाले हैं वाइल्ड लाइफ के बारे में, जानवरों के बारे में कि वहां के जानवर कौन से हैं और कैसे हैं। Wild life, the wild life of Greenland includes only those animals which can survive in the harsh cold climate. जो Greenland है यहाँ पर वही जानवर रह सकते हैं जो इस हार्श क्लाइमेट को सह सकते हैं। Polar bears, reindeers, huskies, Arctic fox, musk ox, polar hare, seals and whales are the common example. ये जो जितने जानवर आपने नाम देखे अभी तक, यही लोग, यही जानवर सिर्फ वहां पर सर्वाइव कर सकते हैं, क्योंकि इनके जो चमड़ी है, चमड़ी फर जो जिसे कहते हैं, वो बहुत ही मोटा होता है, जिसकी वजह से ये ठंड को बर्दाश्त कर पाते हैं पोलर रीजन में। इसीलिए Greenland के धरती पर आपको सिर्फ इन जानवरों का अस्तित्व मिलेगा, Arctic fox, huskies, muskox, polar hare, seals, whales, यही सब जानवर आपको वहां पर मिलेंगे। Among this, the seals and whales are found along the coast and are hunted by people. और सील्स एंड वेल्स, ये दो जो जानवर हैं ये आपको कोस्ट के साइड में मिलेंगे, तटीय इलाकों में मिलेंगे। और ये जो जनरली इन्हें, इनका शिकार किया जाता है हम ह्यूमन के द्वारा और इन्हें पका के खाया जाता है। Huskies are wolf like dogs. Huskies देखिए, ये जो इमेज देख रहे हैं आप, इसी को कहते हैं huskies. Huskies are wolf like dogs. देखिए इसे आप देखकर, अगर आप यहाँ भारत में इसे देखिएगा और ये वाइट कलर का नहीं होगा तो आपको एक कुत्ता लगेगा।
और अगर आप इसे एक साइड से और नज़रिए से देखिएगा तो ये उल्फ की तरह भी दिख रहा है, तो इसीलिए इसे कहा जाता है वुल्फ लाइक डॉग्स। ठीक है, इसका नाम क्या है? Huskies. Widely used by people for pulling sledges. ये बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है इस जानवर का। किसके लिए? स्लेजेस को पुल करने के लिए। ये जो वर्ड मीनिंग है स्लेजेस, इसका मतलब है ये एक व्हीकल है, ये एक व्हीकल है जिसमें चक्के नहीं होते हैं, इन पर लोग बैठते हैं और ये जो जानवर है हस्कीस, इनके द्वारा इसे पुल किया जाता है। बर्फ पर चक्के नहीं चलते हैं, उन्हें टाना जाता है। ये जानवर इन्हें टान, जैसे घोड़ा गाड़ी पर आप कैसे बैठते हैं तो घोड़ा आपको टानता है, लेकिन उसमें चक्के होते हैं, इसमें चक्के नहीं होते हैं। These animals of the polar region either have a thick fur on their skin or a thick layer of fat called blubber. ये जो जानवर है ठंड में इसलिए सर्वाइव कर पाते हैं क्योंकि इनके पास थिक फर होता है, बहुत ही मोटा फर होता है, या फिर मोटी चमड़ी होती है, या फिर एक मोटा सा और लेयर होता है जिसे हम ब्लबर कहते हैं, वो स्किन के अंदर होता है जिसे फैट्स कहते हैं, उसी को ब्लबर कहते हैं। Which protects them from the severe cold, जो इन्हें बचाता है बहुत ज़्यादा ठंड से। ठंड में या फिर वहाँ पर ठंड में जानवर जो टिक पाते हैं वो दो ही कारणों की वजह से, या फिर थिक फर की वजह से, या फिर थिक स्किन की वजह से, या फिर थिक लेयर की वजह से, जिसे हम ब्लबर कहते हैं। लाइफ ऑफ द पीपल, अब हम देखने वाले हैं, हमने जानवरों के बारे में देख लिया, वहाँ के जंगलों के बारे में देख लिया जो कि नहीं है। अब हम देखने वाले हैं वहाँ के लोगों के बारे में, वहाँ के लोग कैसे रहते हैं, क्या है उनका जीने का तरीका। Greenland is the least densely populated country in the world. Greenland जो है दुनिया में सबसे कम आबादी वाला देश है। ठीक है, with a total population of about 57,600। इसका जो Greenland का टोटल पॉपुलेशन है वो 57,600 ओनली है। दुनिया में सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन कहीं कम है तो वह कहाँ पर है? Greenland में। The people lead a very hard life due to the harsh life, due to the harsh climate condition. यहाँ के जो लोग हैं वो बहुत ही कठिन जीवन जीते हैं। कि, किसकी वजह से? यहाँ के कठिन मौसम की वजह से। ठंडी बहुत रहती है। जानवरों के पास तो उनका थिक फर है या फिर थिक स्किन है तो वे सर्वाइव कर पाते हैं, लेकिन ह्यूमन बींग्स जो यहाँ के नेटिव्स है, जो यहाँ के रहने वाले हैं, वो उनका जीवन बहुत ही मुश्किल रहता है यहाँ पर। देखिए यहाँ के लोग कितने मोटे कपड़े पहनते हैं, इस, इसी की वजह से ये भी लोग यहाँ पर रह पाते हैं।
The native people of native people of Greenland are mainly Eskimos. अगर कोई ह्यूमन बीइंग Greenland में रहता है, Greenland का नेटिव है, नेटिव कहने का मतलब वहाँ का लोकल है, निवासी है, वहाँ रहता है बहुत सालों से, उनके पूर्वज, उनके दादा परदादा सब वहीं पर रहते हैं, तो उन्हें हम क्या कहेंगे? एस्किमोस। देखिए एस्किमोस लोग ऐसे दिखते हैं, ठीक है। However, most of them have mixed with Europeans and are now known as Greenlanders. देखिए ये जो एस्किमोस है ये ज़्यादातर यूरोपियंस से मिले हुए हैं, कहने का मतलब यूरोप से ट्रैवल करके आए हैं। पहले जो अर्थ है वो मिला हुआ था, इसकी वजह से यूरोप के निवासी जैसे लगते हैं। कौन? एस्किमोस, नोन एज ग्रीनलैंडर्स। जैसे आप यूरोप में रहिएगा तो आपको यूरोपियंस नाम दिया जाएगा, आप इंडिया में रहते हैं तो आपको इंडियन कहा जाता है। वैसे ही Greenland वाले जो Greenland में रहते हैं उन्हें ग्रीनलैंडर्स कहेंगे। They have short height with a fat body. इनका कद भी बहुत छोटा होता है लेकिन बहुत मोटे होते हैं। इनका आकार जो शरीर का होता है वो बहुत ही मोटा होता है। They wear thick cloth made of seal skin and fur. ये बहुत ही मोटे कपड़े पहनते हैं। क्यों पहनते हैं? क्योंकि यहाँ पर क्लाइमेट बहुत ही हार्श है, बहुत ज़्यादा ठंड है, इसलिए जितना मोटा हो सके वे लोग पहनते हैं। ये मोटा कपड़ा कहाँ से लाते हैं? जो जानवर मर जाते हैं उन्हीं के खाल को ये कपड़े का रूप देकर पहनते हैं। They wear special clothes with a hood to cover their head. एक प्रकार का और भी स्पेशल क्लॉथ ये पहनते हैं, हुड। देखिए ये जो हिस्सा है जो इसके चेहरे को ढक रहा है इसे हम हुड कहेंगे, जो इसके सर को ढकता है, जो ठंड से इन लोगों को बचाता है। These coats are called parka. और इस प्रकार के वस्त्र को हम क्या कहेंगे? Parka. This types of clothes, coats को परका कहेंगे। The official language of the country are Greenlandic and Danish. जो इनका ऑफिस, जो ऑफिशियल लैंग्वेज है यहाँ का वो ग्रीनलैंडिक और डेनिश है। दो भाषा यहाँ पर बोला जाता है, ग्रीनलैंडिक और Danish. English also widely spoken by the people. English जो है यहाँ पर बहुत ज़्यादा मात्रा में लोगों के द्वारा बोला जाता है। The main occupation followed by the people are fishing, hunting and mining. Main occupation है मतलब व्यवसाय, फिशिंग करते हैं, हंटिंग करते हैं और माइनिंग करते हैं। ये तीन चीज़ों से अपना वो गुजारा करते हैं। अब हम देखने वाले हैं economy. Greenland has deposits of minerals like copper, lead, zinc, uranium and platinum. Greenland के पास कौन कौन सा मिनरल है? कॉपर है, लीड है, जिंक है, यूरेनियम है, प्लेटिनम है। Zinc and lead are the main ores mined. Zinc and old lead जो है वो यहाँ के मेन ओर्स माइंड है। एग्रीकल्चर इज ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल. आप लोग जानते हैं कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा क्लाइमेट हार्श है, जिसकी वजह से दस दस महीने यहाँ पर ठंडी रहती है। तो जिसकी वजह से एग्रीकल्चर करना थोड़ा सा मुश्किल है। इम्पॉसिबल है impossible agriculture is almost impossible the main economy of the country is based on fishing fish exports and mining यहाँ की जो कंट्री का जीडीपी बनता है इकोनॉमी बनती है, वो तीन चीज़ों की वजह से बनती है। Fishing fish exports and mining fishing करके ये लोग उसी फ़िश को एक्सपोर्ट करते हैं बाहर के देशों में। माइनिंग करते हैं, इन मिनरल्स को निकालते हैं कॉपर लीड जिंक यूरेनियम और प्लेटिनियम को। अब हम देखने वाले हैं फ़ूड यहाँ के लोग खाते क्या हैं? The Eskimos mainly depend on animals for food यहाँ के जो लोग हैं, वो जनरली पूरी तरीका से एनिमल पर डिपेंड है। यहाँ पर जैसे आप जानते हैं कि एग्रीकल्चर इम्पॉसिबल है, जिसकी वजह से पूरे वो एनिमल्स पर डिपेंड है। As agriculture is possible only on one percent of the total land area agriculture जो है, वो सिर्फ़ एक परसेंट टोटल लैंड में सिर्फ़ एक परसेंट जगह पर पॉसिबल है। Some vegetable like potatoes are grown in summer जब दो महीने के लिए गर्मी आती है तो वहाँ पर पोटैटोस उगाए जाते हैं in the south west coastal region और सिर्फ़ इस इलाके में साउथ वेस्ट कोस्टल रीजन में आप पोटैटोस को उगाते हैं। The people are expert hunters यहाँ के जो लोग हैं, जैसे इन लोगों का अब ऑक्यूपेशन टोटली एनिमल्स पर डिपेंड है तो यहाँ के लोग एक्सपर्ट हैं हंटिंग करने में। Their main hunting weapon is the harpoon इनका जो मेन हथियार है, वो ये है हारपून आप देख सकते हैं यहाँ पर इमेज पर। Which is either thrown by hand or fixed from a gun ये दो तरीकों से इनका शिकार किया जाता है, या फिर इस भाला को डायरेक्ट फेंक कर, या फिर गन की तरह इसे फायर करके। इस हारपून की मदद से तीन चीज़ों का शिकार करते हैं ये लोग, वेल्स का, सील्स का और फ़िश का। The Eskimos make use of almost every part of the animal hunted. जब एस्किमोस लोग इस जानवर का शिकार करते हैं तो उस जानवर में जितना भी इंग्रेडिएंट हमें मिल सकता है, वो सारा ये सब एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं। जैसे apart from eating its meat generally उसका शिकार करके तो उनका मीट खाएँगे, अपना फ़ूड के रूप में उसे यूज़ करेंगे। Their skin is use to make clothes और जब उस मर जाएँगे तो उसके मांस को खाएँगे और उसकी चमड़ी को कपड़ा बना लेंगे और टेंट्स एंड बोट्स टेंट्स बना लेंगे रहने के लिए और बोट्स पानी में चलने के लिए उसी जानवर को मारकर। The blubber is used as a fuel और जो चर्बी होती है, ब्लबर यहाँ पर चर्बी है, थिक लेयर होता है किसी भी एनिमल के अंदर, इस ब्लबर को फ्यूल की तरह इस्तेमाल करेंगे, यानी जलाने के रूप में इस्तेमाल करेंगे। The bones of the animals are used to make needles and harpoon heads and their tendons are used to make thread. देखिए, जो हड्डी भी है जानवर का, उसे नीडल यानी नोकीला बना लेंगे। इस इस वाले हिस्से को हम नीडल कहेंगे।
या फिर हार्पून का ये हेड इसी को कहेंगे। जो हड्डी है, उसका इस्तेमाल नीडल बनाने में या फिर हार्पून का हेड बनाने में कर लेंगे। उसी जानवर के हड्डी का इस्तेमाल। Their tendons are used to make thread. Transport. Shipping and air services अब हम देखने वाले हैं ट्रांसपोर्ट के बारे में। Shipping and air services are the main means of transport. Transport के यहाँ पर दो ज़रिए हैं, एक शिपिंग और दूसरा एयर सर्विस। शिपिंग कहने का मतलब हुआ यानी पानी के रास्ते से जहाज़ वगैरह से यहाँ से जा सकते हैं, ट्रैवल कर सकते हैं। ये transportation exists both within the country and between, वो दो तरीकों से। एक तो आप कंट्री के अंदर अंदर ही कहीं भी जा सकते हैं, सीपोर्ट का फॉर्मेशन हो चुका है। देर आर नो रोड्स, यहाँ पर कोई भी रोड नहीं है। Eskimos use a special boats called nayaks. जैसा कि आप जानते हैं यहाँ पर रोड नहीं है, तो एस्किमोस जो है, एस्किमोस कौन? यहाँ के लोकल पीपल, नेटिव पीपल, वो वे लोग स्पेशल बोट्स का इस्तेमाल करते हैं जिन्हें हम क्या कहते हैं? Kayaks for transport and for hunting sea animals. इसी का इस्तेमाल किया जाता है ट्रांसपोर्ट करने के लिए भी और जानवरों का शिकार करने के लिए, समुद्री जीव जंतुओं का शिकार करने के लिए भी कयाक के द्वारा ही ट्रैवल किया जाता है। देखिए यही है kayak. It is a small boat covered with seal skin. ये जो छोटा सा बोट देख रहे हैं ये सील के चमड़ी से बना हुआ है। Another type of boat used by Eskimos is umika. एक प्रकार का और बोट है जो यहाँ के एस्किमोस के द्वारा इस्तेमाल किया जाता है, उसका नाम है umika. Its name means women boat as oppose to the nayak kayak, which means man's boat. The umik is the bigger boat used for carrying women and children. देखिए यहाँ पर दो बोट के बारे में आपको पता चला, एक है कयाक, एक है उमिका। देखिए जो उमी उमिका, इसका जो नाम है आपको देख रहे होंगे थोड़ा वुमेन टाइप का या फिर लड़की का नाम जैसा लग रहा होगा। इसका मतलब है वुमेन्स बोट। इसका इस्तेमाल औरतें करती हैं ट्रैवल करने के लिए और बच्चों को ले जाने के लिए, ठीक है। और ये कयाक जो है ये पुरुष इस्तेमाल करते हैं जिसे हम कहते हैं मैंस बोट, और उमिका इस्तेमाल करती हैं औरतें जिसे हम कहते हैं women's boat. Sledges which are wheelless carts are also used for hunting. Sledges, sledges मैंने आपको बताया एक प्रकार का व्हीकल है जिसमें चक्के नहीं होते हैं, ये जानवरों के द्वारा खींचकर जाया जाता है, बर्फ में रगड़ा जाता है इसे। देखिए which are wheelless carts are also used for hunting, शिकार करने के लिए इसे इस्तेमाल किया जाता है और ये व्हील लेस चक्के नहीं होते हैं इसमें। These are generally pulled by the reindeer huskies, इन्हें रेनडियर या फिर हस्कीज के द्वारा जनरली पुल किया जाता है। देखिए इसी प्रकार आता है स्लेज। ये देखिए रेनडियर और ये रहा आपका स्लेज, इस पे देखिए कोई भी चक्का नहीं है और ये रेनडियर के द्वारा पुल किया जाता है। यहाँ पर लोग बैठते हैं यहाँ पर।
अब हम देखने वाले हैं इग्लूस के बारे में। What is igloo? Igloos are the special houses made by the Eskimos during the winter season. Igloo एक, एक खास प्रकार का घर है जिसे एस्किमोस के द्वारा बनाया जाता है ठंड के मौसम में। This are temporary shelters made of blocks of ice cemented together with snow. ये टेम्पररी है, सिर्फ ठंड के मौसम में कुछ समय के लिए इसे बनाया जाता है। इसे बर्फ के बड़े-बड़े टुकड़े से बनाया, सीमेंट किया जाता है, बनाया जाता है। An igloo has only one door which is quite low. और यहाँ पर सिर्फ एक ही दरवाजा रहता है इस घर में, जो बहुत ही छोटा रहता है, ताकि हवा ज्यादा आए या फिर जाए नहीं। The floor of the house is covered with animal skin. अगर आप घर के अंदर जाइएगा तो जो नीचे जिस पर पैर रखिएगा वो वाला हिस्सा जम-, जानवर की चमड़ी से ढका हुआ रहता है। देखिए इसी प्रकार रहता है इग्लू। देखिए कितना सा छोटा सा है और इसके अंदर जो नीचे वाला हिस्सा है इसके घर के अंदर ये जानवर की चमड़ी से बिछा हुआ है। During the summer season the Eskimos live in the tents made of the skin of animals. गर्मियों के दिनों में एस्किमोस जो है टेंट्स बना लेते हैं जो जानवर की चमड़ियों से बना रहता है। सील्स या रेनडियर इन दोनों के चमड़ी में से बना रहेगा। These are called टॉपिक्स। और इन घरों को क्या कहेंगे? टॉपिक्स। ठंड के दिनों में अगर कोई घर बनाएगा उन्हें हम इग्लू कहेंगे, और गर्मी के दिनों में अगर एस्किमोस टेंट्स बनाएँगे तो उसे क्या कहेंगे? Tupiqs. However today most of the Eskimos live in modern houses with better facilities. लेकिन ये तो पुराने जमाने की बात हुई। अब के समय में मॉडर्न जब टाइम आ गया तो सारे एस्किमोस एक मॉडर्न के घर में, मॉडर्न घर में रहते हैं जिसमें नॉर्मल ब्रिक, सीमेंट, सैंड इस्तेमाल करके बनाया जाता है उस घर को, और एक बेटर फैसिलिटीज और सारी उपलब्धियों के साथ रहते हैं। अब हम देखेंगे modern life style, modern life style of Eskimos. The life of Eskimos has change in the past few years. कुछ पिछले सालों में एस्किमोस की जो जिंदगी है वो बदल चुकी है। पहले वे लोग इग्लूस में रहते थे, जानवरों का शिकार करके अपना गुजारा करते थे, लेकिन अब वैसा नहीं है। अब वहाँ का डेवलपमेंट हो चुका है, वहाँ के लोग बदल चुके हैं। Now they have permanent houses with electricity to live in. अब उनके पास पक्के मकान हैं और बिजली के साथ सारी बिजलियों की उपलब्धियाँ हैं उनके पास। They consume tinned vegetables and milk imported from other parts of the world. अब ये लोग टिंड वेजिटेबल, टिंड मतलब वेजिटेबल जो डिब्बे में पैक करके आती हैं, और milk imported from other parts of, अब ये सब्जियाँ और दूध भी पीते हैं और खाते हैं। कैसे? बाहर के देशों से मंगाकर। Harpoons are no longer used for hunting. अब पहले हार्पून्स का इस्तेमाल किया जाता था जानवरों का शिकार करने के लिए, अब वैसा नहीं है। इंस्टेड राइफल्स आर यूज्ड। इसके जगह पर राइफल्स का इस्तेमाल किया जाता है, बंदूकों का।
Fur farms have been established to breed animals और अब फार्म वगैरह भी लगाया जा चुका है वहाँ पर, क्योंकि वहाँ पर एनिमल्स को ब्रीड करने के लिए, उनका उत्पादन और भी तेज़ी से करने के लिए। Primary schools, hospitals, libraries and clubs are present in most of the towns and village. वहाँ पर प्राथमिक स्कूल हैं, हॉस्पिटल, लाइब्रेरी, क्लब्स, वे सारे खुल चुके हैं। कहाँ पर? Greenland में। Better air facilities which connect Greenland to the cities of Europe and North America. और यहाँ पर ट्रांसपोर्टेशन, एयर वाले ट्रांसपोर्टेशन में बहुत सारा बदलाव किया गया है, जिसमें Greenland से आप यूरोप और नॉर्थ अमेरिका वाले सिटीज़ पे भी आसानी से कनेक्ट कर सकते हैं ट्रैवल करके। Have brought the Greenlanders closer to the rest of the world. और Greenland के जितने भी निवासी हैं उन्हें सारे दुनिया से और भी जोड़ने का काम कर रहा है। क्या? मॉडर्न लाइफ स्टाइल की वजह से, वहाँ के डेवलपमेंट की वजह से। ये चैप्टर अब ख़त्म हो चुका है। इसका अब हम वर्ड मीनिंग देखेंगे जो बहुत ही ज़रूरी है। आप इस चैप्टर, कोई भी चैप्टर पढ़ने से पहले उस चैप्टर का जो आपको हार्ड वर्ड मीनिंग लगे उसे आप मार्क करके उसका हिंदी मीनिंग खोज कर उसे याद कर लें, तो आपको चैप्टर पढ़ने में और समझने में बहुत ही आसानी महसूस होगी। अगर आपको कोई भी टॉपिक समझ में ना आया है तो आप नीचे कमेंट ज़रूर करें, और अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो इस वीडियो को भी लाइक कर दें। चलिए बढ़ते हैं आगे। विजिल का मतलब हुआ है देखना, watch. Topic tents made of animal skin. Breed, produce more animals of the same kind. Consume, use, economy, the state of country in terms of supply of money. Tendons, tissue attaching the muscle to the bone. अब देखते हैं हम fact. The extreme north of Greenland, known as Peary Land, is not covered by ice sheet as the air, air there is too dry to produce snow. The extreme north of Greenland, Greenland के सबसे नॉर्थ वाले हिस्से में उस इलाके को कहेंगे Peary Land. Peary is not covered by the ice sheet, और वहाँ का जो इलाका है वो बर्फ से ढका हुआ बिल्कुल भी नहीं है। As the air there is too dry to produce snow, और वहाँ पर जो हवाएँ चलती हैं वो बहुत ही नम रहती हैं, जिनकी वजह से स्नो का फॉर्मेशन हो ही नहीं सकता। The Eskimos are called Inuits. Eskimos को एक और नाम से जाना जाता है Inuits. Eskimos call their land Kalaallit Nunaat, meaning our land. Eskimos अपने ज़मीन को कलालित नुनत, कलालित नुनत कहते हैं, जिसका मतलब होता है हमारी ज़मीन।
अब अब हम पूरे चैप्टर का एक बार समरी देखते हैं, रिकॉल कर लेते हैं पूरे चैप्टर को। Greenland is a country in the north polar region. Greenland जो है एक कंट्री है, कहाँ पर? नॉर्थ पोलर रीजन में। The major physical feature of Greenland is its massive ice sheet. एक फिजिकल फीचर है Greenland का, वो क्या है? उसकी इतनी बड़ी आइस की चट्टानें। Huge blocks of ice are called icebergs. जो बड़े बड़े बर्फ की चट्टानें उस चट्टान से अलग होकर एक अलग टुकड़ी बना लेती है, उस टुकड़ी को हम कहते हैं icebergs. Float in the ocean during a spring. Spring के मौसम में वो तैरती हैं ओशियन में। Climate is extremely cold throughout the year. यहाँ का जो मौसम है पूरे साल बहुत ठंडी रहती है। Hence Greenland is the least densely populated in the world, जिसकी वजह से यहाँ पर सब दुनिया में सबसे कम पॉपुलेशन है। The native people of Greenland are mainly Eskimos. यहाँ के जो नेटिव पीपल हैं, जो यहाँ के निवासी हैं, उसे एस्किमोस कहते हैं। Igloos are a special houses made by Eskimos during winters. Igloos एक स्पेशल प्रकार का घर है जो एस्किमोस के द्वारा बनाया जाता है, जिसका गेट एग्जिट और एंट्री एक ही रहता है, बहुत ही छोटा रहता है ये। Fishing, hunting and mining are the main occupation followed by the people. यहाँ के जो निवासी हैं वो मछली पालन करते हैं, मछली का शिकार करते हैं, जानवरों का शिकार करते हैं और खुदाई करते हैं मिनरल्स के लिए। यही इनका मेन ऑक्यूपेशन है। Kayak and umik are special boats used for transportation और हंटिंग। दो प्रकार के यहाँ पर बोट्स का इस्तेमाल किया जाता है, कयाक और उमिक। ये दो ही प्रकार के बोट हैं जिनका इस्तेमाल किया जाता है ट्रांसपोर्टेशन और हंटिंग दोनों के लिए। Thanks for watching. इस वीडियो को लाइक कर दें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। अगर आपको इस चैप्टर को पढ़ने में, समझने में कोई भी दिक्कत आए तो आप बेझिझक इस वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं। आप इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें अपने दोस्तों में ताकि वे भी इस वीडियो का फ़ायदा उठा सकें। Thank you.